Good morning student. Next हम थ्योरम कर रहे हैं every finite P group is nilpotent, कि आपके पास जितने भी फाइनाइट पी ग्रुप हैं वो सभी क्या आपके पास nilpotent, ये हम प्रूव कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम इसको प्रूव करने के लिए प्रिंसिपल मैथमेटिकल इंडक्शन का यूज करेंगे, ठीक है। तो लेके चलते हैं, let G be a finite P group. G आपके पास एक फाइनाइट पी ग्रुप है, पी ग्रुप है तो पी ग्रुप की आपने डेफिनेशन लगा दी है, तो ऑर्डर ऑफ जी किस फॉर्म में रहेगा, P raise to power N के फॉर्म में, ठीक है। सो फॉर एन आपका क्या रहेगा, N is greater than equal to one, ठीक है, कि आपके पास जो एन है वो क्या है, greater than equal to one. तो प्रिंसिपल मैथमेटिकल इंडक्शन की हेल्प से करेंगे तो एन को हम क्या करते हैं, N is equal to one के लिए प्रूव करते हैं और लेस देन एन के लिए हम सपोज करके चलते हैं और इक्वल टू एन के लिए फिर हम क्या करते हैं, उसको दोबारा से प्रूव करते हैं। तो हमने सबसे पहले ले लिया एन की वैल्यू वन ले ली, तो ऑर्डर ऑफ जी क्या हो गया, पी हो गया। पी होते हैं, पी आपका क्या है, प्राइम है, और किसी भी ग्रुप का ऑर्डर यदि प्राइम है तो वो ग्रुप आपका क्या होता है, साइक्लिक ग्रुप होता है, और every cyclic group is abelian group. तो जी आपके पास क्या हो गया, अबेलियन ग्रुप हो गया। और हमने ये प्रूव कर चुके हैं पहले ही थ्योरम में कि every abelian group is nilpotent, कि आपके पास जितने भी अबेलियन ग्रुप हैं सभी क्या है, nilpotent है, ठीक है। तो ये सभी nilpotent है, तो इसका मतलब क्या है कि order N is equal to one के लिए आपका रिजल्ट प्रूव हो गया, तो जी आपका क्या हो गया, nilpotent हो गया, ठीक है। अब हम एन का ऑर्डर लेके चल रहे ग्रेटर देन वन है और अज्यूम करें कि every finite P group with order less than order of G, कि आपके पास और जो भी फाइनाइट पी ग्रुप है और जिनका ऑर्डर क्या है, less than order of G है, ठीक है, वो सभी क्या रहेंगे, nilpotent. यानी कि आप मान लो कि आपके पास एक और जी वन है जिसका ऑर्डर ऑफ क्या है, ऑर्डर ऑफ जी वन ये मान लो P raise to power, uh, two ले लो, ठीक है, ठीक है, एन की वैल्यू आप ये ले लो थ्री है, तो ऑर्डर ऑफ जी आपके पास क्या हो गया, ऑर्डर ऑफ जी आपके पास हो जाएगा P raise to power three. Order of G one P raise to power two है, order of G P raise to power three है, तो P raise to power two less than क्या हो गया, P raise to power three. तो then ये जी वन आपका क्या रहेगा, nilpotent रहेगा, ठीक है। ये बात हमने प्रूव कर दी है। उसके बाद, अ, अज्यूम करके चलें, अब हम जी को nilpotent प्रूव करके दिखा रहे हैं कि जी आपका क्या आ जाए, nilpotent आ जाए। तो एन की वैल्यू ग्रेटर देन वन होगी। जैसे ही एन की वैल्यू ग्रेटर देन वन है, हमें पता है कि centre of G is not equal to identity, ठीक है। ये रिजल्ट हम ऑलरेडी कर चुके हैं कि ऑर्डर ऑफ जी आपके पास क्या है, P raise to power N है और एन आपका क्या है, greater than equal to one है, ग्रेटर देन वन है, ठीक है। देन आपके पास क्या है कि ऑर्डर आएगा जो सेंटर ऑफ जी का, ठीक है, वो आपका हमेशा क्या होता है, ग्रेटर देन वन। या आप यहाँ से ये लिख सकते हो कि सेंटर ऑफ जी आपका कभी भी आपका आइडेंटिटी नहीं होगा, ठीक है। आइडेंटिटी नहीं होगा तो इसका मतलब इसका ऑर्डर हमेशा इसके अंदर कोई ना कोई एलिमेंट रहेगा, उसका ऑर्डर क्या रहेगा, ग्रेटर देन वन।
ठीक है, तो ये रिजल्ट आपने लगा दिया। ठीक है, तो अब हमें पता है कि order of centre of G, centre of G आपका क्या होता है, सब ग्रुप होता है जी का, तो जी का सब ग्रुप होता है, तो लैग्रेंजियन थ्योरम की हेल्प से ये order of centre of G divide देगा ऑर्डर ऑफ जी को। जब ये ऑर्डर ऑफ जी को डिवाइड दे रहे हैं आपका order of centre of G, और आप कह रहे हो ये वन से ग्रेटर देन है, ठीक है, तो आपके पास यहाँ से आपके पास क्या रही, ये इसको डिवाइड दे रहा है, तो इसका मतलब ये इसको डिवाइड तो देगा ही, क्योंकि ये आपका क्या है सेंटर ऑफ जी और ये आपका क्या है जी, तो ये सेंटर ऑफ जी आपका क्या होता है सब ग्रुप होता है जी का। ठीक है, तो हम यहाँ से ये ले रहे हैं कि जो ऑर्डर आएगा आपके सेंटर ऑफ जी का, हमने वो ले लिया P raise to power M, और M is less than N, क्योंकि तभी डिवाइड दे सकते हैं, ये इसको तो तभी डिवाइड देगा ना जब इसका भी ऑर्डर किसमें प्राइम की फॉर्म में होगा। ठीक है, और वो प्राइम किससे, इससे लेस देन हो। ठीक है, तो आपने ले लिया P raise to power M, और एम आपका क्या है लेस देन है आपके किसके, एन से। ठीक है, ठीक है, तो हमने इसका ऑर्डर ले लिया P raise to power M. Then फिर आप क्या कह रहे हो कि मान लो एम ऑर्डर आपका क्या रहे, एन रहे, यहाँ से less than equal to N रहेगा आपका लेस देन। ठीक है, अब हम ये मान रहे हैं कि इस एन का जो है आपका ये वन से ग्रेटर देन इक्वल टू इसके बीच में एम रहेगा। तो आप यहाँ से हम ये ले रहे हैं कि जैसे एम की वैल्यू क्या हो सकती है, वन भी हो सकती है, एन भी हो सकती है। तो सबसे पहले आपने क्या मान लिया कि एम की वैल्यू क्या है, एन है, यानी order of centre of G आपका क्या है, ऑर्डर ऑफ जी ही है। ऐसा किस केस में पॉसिबल रहेगा, जी is abelian में। ठीक है, जी अबेलियन में ये केस पॉसिबल है, तो जी आपका यहाँ से क्या आ गया, अबेलियन, अबेलियन आ गया, तो हमें पता है कि every abelian group is nilpotent. ठीक है, every abelian group is nilpotent, तो इस वाले केस में भी आपके पास क्या रह गया, आपका जी है वो nilpotent प्रूव हो गया। ठीक है, अब हमें सेकंड केस एम आपका क्या ले ले, लेस देन एन ले ले, एम हमारा क्या हो जाए, लेस देन एन आ जाए। इस केस के लिए अब क्या करेंगे, ठीक है, हम लेके चले सेकंड केस लेट वन से greater than equal to M और लेस देन एन है, इक्वल के लिए तो आपने ये कर दिया, ठीक है, nilpotent हो गया। अब इस वाले केस के लिए रह गया। अब इस वाले केस के लिए हमने क्या ले लिया, अब सेंटर ऑफ जी आपको पता है कि आपका क्या रहता है, नॉर्मल रहता है हर एक ग्रुप में। ठीक है, तो नॉर्मल रहता है तो जी बाई में जेड हम ये वेल डिफाइंड लिख सकते हैं। तो यही इसने किया है कि हमने कंसीडर कर लिया एक ग्रुप जी बाई में जेड, ठीक है, जेड के आपका सेंटर ऑफ जी, तो ऑर्डर ऑफ जी लिखे इसने जी बाई में Z, order of G divide order of Z से, तो P raise to power N by P raise to power M, P raise to power क्या होगी एन माइनस में एम। ठीक है, ये आपको पता है P raise to power N minus M is less than होता है P raise to power N से, क्योंकि एम आपका क्या है लेस देन एन से है। ठीक है, तो और एन आपने यहाँ से इसको सब्ट्रैक्ट किया, एन में से कुछ सब्ट्रैक्ट कर रहे हुए लेस देन हो गया, P raise to power N आ गया। ठीक है, इससे लेस देन है। और ये ऑर्डर किसका है, ऑर्डर ऑफ जी। अब प्रिंसिपल मैथमेटिकल इंडक्शन क्या कहता है कि आपके पास कोई भी एक ग्रुप है ठीक है, जिसका ऑर्डर क्या है? लेस देन है आपके जी के ऑर्डर के। तो ये वाला ग्रुप आपका क्या रहेगा? nilpotent तो ये वाला ग्रुप अब आपका जी डैश क्या आया है यहाँ पे? जी बाई में जेड जी बाई जेड का ऑर्डर क्या है? लेस देन है आपके किससे? ऑर्डर ऑफ़ जी से। तो जी बाई जेड आपका क्या हो गया? nilpotent प्रिंसिपल मैथमेटिकल इंडक्शन से। ठीक है? तो ये nilpotent है तो इसके पास एक सेंट्रल सीरीज़ रहेगी। वो सेंट्रल सीरीज़ आपने लिख दी, ये आपके पास क्या आपकी सेंट्रल सीरीज़। अब G by G by Z है, इसकी आइडेंटिटी क्या रहेगी आपके पास? जेड तो ये आइडेंटिटी लिख दी है। अभी ये सेंट्रल सीरीज़ है तो सबसे पहले हम क्या करें, इसको सेंट्रल सीरीज़ है, ये सेंट्रल सीरीज़ होगी तो आपके पास आपको पता है जी आई बाई में जेड सभी नॉर्मल है जी बाई जेड में, ठीक है। और ये वाली भी कंडीशन को ये फॉलो करोगा, हमने लेमा लास्ट वाली वीडियो में लेमा किया है जी आई, वहाँ पे जी सेंट्रल सीरीज़ थी, then आपने लेमा को क्या किया था, जी आई माइनस वन जी, ये किसका सबसेट रहेगा, जी आई का। अब आपका क्या है, ग्रुप ही चेंज हो गया है, जी वाई में जेड ये nilpotent है, तो अब आपके पास ये वाली कंडीशन आ जाएगी, ठीक है। आपको प्रूव क्या करना है कि एवरी जी आई आपके नॉर्मल हो इन जी में, सेंट्रल सीरीज बनानी है ना हमने जी वाले ग्रुप को, जी को nilpotent प्रूव करना है, तो जी के पास सेंट्रल सीरीज होनी चाहिए। सेंट्रल सीरीज के लिए सबसे पहले नॉर्मल सीरीज, तो एवरी जी आई क्या होने चाहिए, नॉर्मल होने चाहिए जी के। तो एक्स एलिमेंट जी से, जी आई से ले लिया, जी एलिमेंट जी से ले लिया। अब यहाँ से हम क्या दिखा दें, आपने एक्स एलिमेंट जी आई से लिया है, जी एलिमेंट आपने जी से लिया है, then आप यदि यहाँ से ये दिखा दिया आपने जी एक्स जी इनवर्स किसमें बिलोंग कर जाए, जी आई में, तो आपका क्या हो जाएँगे, एवरी जी आई नॉर्मल हो जाएँगे इन जी में, ठीक है। आपने पहले लिखे जी एलिमेंट किससे है आपके, जी से, एक्स एलिमेंट किसके आपके, जी आई से, ठीक है। ये वाले हमें नॉर्मल की कंडीशन लगा दी, यदि ये नॉर्मल की कंडीशन प्रूव हो जाएगी तो ये प्रूव हो जाएगी। और हमें ये पता है कि every G I Y Z ये नॉर्मल है इन जी में, ठीक है। ये इसमें नॉर्मल है तो इसके जितने भी एलिमेंट होंगे वो किस फॉर्म में होंगे, भाई एक्स एलिमेंट जी आई से आया है, इसका एलिमेंट क्या रहेगा, X Z, G I Y में जेड से आ जाएगा, ठीक है। सेकंड जी वाई में जेड जो है इसका क्या रहेगा आपके पास, ठीक है। तो ये क्या हो गया, एक्स जेड किसका एलिमेंट हो गया, जी आई वाई में जेड का। सिमिलरली जी एलिमेंट जी का है तो जी जेड किससे आएगा, जी वाई में जेड के। और ये इसके इन इसमें क्या है, नॉर्मल है, नॉर्मल है, then आपके पास यहाँ से क्या कंडीशन हो जाएगी, G Z X Z into में जी जेड का इनवर्स, ये किसमें बिलोंग कर जाएगा आपके जी आई वाई में जेड के, ठीक है। अब यहाँ से आपको पता है कि एक्स एलिमेंट किसका है, जी आई का, जी आई सारे क्या है, सब ग्रुप हैं किसके, जी के, तो एक्स एलिमेंट किसमें रहेगा, X B G B element किसके, जी के ही एलिमेंट है। Then आपको पता है जेड आपका क्या है, सेंटर ग्रुप है, यानी नॉर्मल है, सेंटर ग्रुप है, सेंटर ग्रुप है, तो ये एक्स जी के सभी एलिमेंट के साथ क्या करेगा, कम्यूट करेगा। तो यहाँ से आप क्या लिख सकते हो, जो एक्स जेड है ये जेड एक्स रहेगा, ठीक है। तो जी यहाँ से आपके पास क्या हो जाएगा, ये, ये आप एक्स जेड, ये Z G G inverse Z inverse हो जाएगा। ये आपका फिर किसमें बिलोंग करके जी आई वाई में जेड में। अब देखो फिर से आपके पास ये जेड जेड है, क्या बन जाएगा? जेड बन जाएगा, G X Z G inverse Z inverse, ठीक है, आ जाएगा ये सिंपल। अब आपके पास देखो फिर से जी आपका जी में है, जी ग्रुप है, तो जी इनवर्स भी किसमें होगा? जी में ही होगा। Then आप यहाँ से जेड आपका क्या सेंटर ग्रुप है, तो ये इसके साथ भी कम्यूट करेगा, ठीक है। तो यहाँ से आपके पास क्या गया? G X G inverse Z, Z inverse belongs to Z Y, G I Y में जेड। Then आपके ये एलिमेंट आपके किसमें, सारे किसमें कम्यूट कर रहे हैं आपके जी I Z. ये एलिमेंट इसमें आ गया, इसमें आते ही then आप क्या करोगे आपके पास ये सॉरी, ठीक है, ये वाला आपका, ये वाला जेड आपका क्या है, सेंटर ग्रुप है, इसलिए इसके ऊपर इनवर्स नहीं आएगा, सॉरी। तो ये आपका जी जेड जेड, ये जेड हो गया, G X G inverse Z किसमें बिलोंग करके है, जी आई वाई में जेड में। अब जी एक्स जी इनवर्स, आपको पता है ये जेड तो ये आइडेंटिटी है, तो ये किसमें बिलोंग कर गया, जी आई में। आपने स्टार्टिंग में ही कहा था यदि आपने इस तरीके का ये वाला जी आई में दिखा दिया तो ये इसमें नॉर्मल हो जाएगा, ये आपने दिखा दिया इसमें, तो then जी आई जितने भी जी आई हैं सभी क्या नॉर्मल हैं जी में, हो गई ये नॉर्मल इन जी में। अब सेकंड क्या दिखा दे, सेंट्रल सीरीज दिखानी है तो जी आई माइनस में वन जी, ये किसमें कंटेंट दिखा दे, जी आई में, ठीक है। वही एलिमेंट लेके चल रहे हैं, X element G I minus one से, जी एलिमेंट जी से है, एक्स जेड जी जेड आपने कॉम्यूटेटर ले लिया है। अब एक्स जेड किससे, G I minus one Z से, जी जेड किससे, जी जेड से, और ये सेंट्रल सीरीज है आपके पास ऑलरेडी, ये सेंट्रल सीरीज रही, ठीक है। सेंट्रल सीरीज है तो ये इसमें कंटेन करेगी, तो ये आपका इसमें, ये इसका सबसेट है, तो इसका मतलब ये वाले एलिमेंट आपके किसमें, इसमें, ठीक है। और ये आपका क्या है, कम्यूटेटर है इन दो एलिमेंट्स का, तो ये कम्यूटेटर है तो आप इसको कैसे लिख सकते हो, कम्यूटेटर आपने ओपन कर दिया, लिख सकते हैं ये जी आई वाई में जेड के फॉर्म में, ठीक है। फिर आपने वही लगाना है यहाँ पे, ये जेड आपका क्या है, नॉर्मल ग्रुप है या सेंटर ग्रुप है आपका, G X X inverse G inverse सभी किसके जी के एलिमेंट है, तो ये कम्यूट रहेंगे, कम्यूट रहेंगे तो लास्ट में करते करते आपके पास ये यहाँ तक आ जाएगा, ठीक है। ये इसमें आ गया तो इसका मतलब ये एलिमेंट आपका किसका है, जी आई का एलिमेंट है, जी आई में आ गया तो एक्स जी आपका क्या हो गया, ये क्या है आपके पास कम्यूटेटर है, एक्स और जी का belongs to G I. X element किससे लिया आपने, जी आई माइनस वन से, जी एलिमेंट किससे लिया था, जी से, तो सभी के लिए तो आपने यहाँ पे ये सेट लिखते हैं, ये सेट किसमें कंटेन हो गया, जी आई में, ठीक है। लेकिन ये कहाँ तक हुआ है अब देखो, सेंट्रल सीरीज आपने प्रूव कर दी, लेकिन अभी ये आपका कंप्लीट नहीं हुई है ये प्रूफ। अब कंसीडर जो सीरीज की आपने जी आर तक कंसीडर की, देखो आई की वैल्यू हमने one two three tends to R तक किया है, जी आर, ठीक है, लेकिन जी आर प्लस वन जो आपका किसके आइडेंटिटी के इक्वल है, हमें लास्ट तक करना है। जी आर हमारा क्या था? सेंटर ऑफ़ जी और सेंटर ऑफ़ जी हमने पहले ही किया है कि P raise to power N है N is greater than equal to one है ऑर्डर ऑफ़ जी यदि P raise to power N है एन ग्रेटर देन वन है तो देन आप क्या होगा, आपका order of centre of G क्या रहेगा, आपका आइडेंटिटी नहीं रहेगा ग्रेटर देन वन है तो ये आइडेंटिटी नहीं है। ठीक है? तो ये वाला इसके लिए भी अब क्या करेंगे, पहले तो नॉर्मल नॉर्मल तो एग्जैक्टली हो जाएगा G R plus one normal है जी के, क्योंकि जितने भी आपके जी आई थे सभी क्या थे, नॉर्मल थे जी के तो ये भी नॉर्मल रहेगा, तो नॉर्मल की कंडीशन में तो कोई दिक्कत नहीं है। उसके अलावा सेकेंड हम क्या, इसको सेंट्रल सीरीज़ यानी जी आर जी ये कंटेन दिखा दे जी आर प्लस वन में, जो क्या आइडेंटिटी, तो आपका हमारा क्या हो जाएगा, सारा काम कंप्लीट हो जाएगा। तो एक्स एलिमेंट ले लिया है जी आर से, जी एलिमेंट ले लिया है जी से, ठीक है। अब जी आर आपका क्या है, centre of G, centre of G है तो ये हर एक एलिमेंट के साथ कम्यूट करेगा, तो एक्स जी जी एक्स लिख सकते हैं सिमिलरली। फिर सिमिलरली सबसे पहले आप इसके ऊपर क्या ऑपरेट करोगे, यहाँ पे जी इनवर्स ऑपरेट करेंगे, जी इनवर्स यहाँ पे जी इनवर्स, तो ये आपकी आइडेंटिटी हो जाएगी, ठीक है। फिर आप क्या इसके ऊपर एक्स इनवर्स ऑपरेट करोगे तो एक्स एक्स इनवर्स ऑपरेट करोगे तो एक्स एक्स इनवर्स आइडेंटिटी, यानी ये लिख सकते हो। ये आपका क्या कॉम्यूटेटर बन गया एक्स और जी का, एक्स और जी कॉम्यूटेटर क्या आइडेंटिटी की इक्वल। अब आइडेंटिटी वाला ग्रुप क्या है, जी आर प्लस में वन, ठीक है। तो ये किसमें गया, जी आर प्लस में वन। एक्स किससे लिया आपने, जी आर से, जी किससे लिया है, जी से, तो जी आर और जी ये आपका कॉम्यूटेटर किसमें कंटेन हो जाएगा, जी आर प्लस वन में। तो ये वाला भी दिखा दिया कि ये इसमें यहाँ तक आर तक दिखाया था, अब आर प्लस वन है यानी आइडेंटिटी वाला केस भी हमने प्रूव कर दिया है। इसका मतलब जो जी वाली है वो आपके पास क्या है, सेंट्रल सीरीज है, सेंट्रल सीरीज है जी के पास, तो आपके पास क्या हो गया, जी क्या है, nilpotent. तो यहाँ से हम क्या कह सकते हैं कि every finite group of P, every finite P group is nilpotent, ठीक है। सिमिलरली यही आपका किसमें, देखो यहीं से ये थ्योरम प्रूव हो चुकी है। देखो यहाँ पे क्या है, जी बाई जेड, ठीक है, जी बाई जेड आपके पास, यानी ये कह रहे हैं कि जेड आपका कोई नॉर्मल ग्रुप है, यहाँ से जेड की बजाय एच ले ले, एच आपका कोई नॉर्मल ग्रुप है, जी बाई एच आपके पास क्या है, nilpotent है। देन आपको प्रूव करना है कि जी भी आपका क्या हो, nilpotent, तो आपको सेम एज इट इज यही प्रोसीजर करना है, ठीक है। ये वाली थ्योरम यहीं तक है। इसके अलावा नेक्स्ट हमारे पास है every finite if the nilpotent group G has a proper sub group, क्या आपके पास जो nilpotent ग्रुप जी है उसके पास क्या रहेगा, एक प्रॉपर सब ग्रुप है एच।